Hello everyone, welcome to the Lawminds channel. Today we are going to discuss about doctrine of election. तो doctrine of election जो है वो section 35 of the Transfer of Property Act 1882 में बताई गई है और सेक्शन 182, 190 ऑफ इंडियन सक्सेशन एक्ट में बताई गई है। इलेक्शन का मतलब क्या होता है? इलेक्शन का ये मतलब होता है कि दो ऑल्टरनेटिव्स में से या फिर कन्फ्लिक्टिंग राइट्स में से चूज़ करना। सिंपल वर्ड्स में समझें तो एक आ, कोई भी पर्सन जो यूटिलाइज़ कर रहा है बेनिफिट्स ऑफ एन इंस्ट्रूमेंट, उसको साथ में जो बर्डन मिल रहे हैं इंस्ट्रूमेंट के साथ वो भी उसे बियर करने पड़ेंगे। ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है Transfer of Property Act का। रिजॉल्व, ये बहुत हेल्प करता है रिजॉल्व करने के लिए property कन्फ्लिक्ट्स को अमंग पीपल। कौन से Doctrine में ये इम्प्लिसिट, कौन से लीगल मैक्सिम में ये इम्प्लिसिट है? ये इम्प्लिसिट है एलिगेंस कॉन्ट्रेरिया नॉन एस्ट ऑर्डेंडस, जिसका मतलब है कि person putting forward contradictory statements in the same event shall not be heard. ये डिराइव हुआ है इक्विटी प्रिंसिपल से, जिसका, जिसमें एक person can not retain all the benefits of a transaction, thus he can not keep the property and get benefits still. They have to elect और फॉर और अगेंस्ट द इंस्ट्रूमेंट। इसको एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए ए ने प्रॉमिस किया बी को कि वो फिफ्टी लैक्स रुपीज़ देगा, लेकिन एक ही कंडीशन पे कि वो अपना घर सी को भेज दे। अब बी को सिलेक्शन इलेक्शन करना पड़ेगा कि उसे करना क्या है। या तो वो ए का ऑफर ले सकता है कि वो बी सी को हाउस दे दे। दूसरी तरफ अगर उसने ऐसा नहीं किया तो फिर उसको पचास लाख रुपए नहीं मिलेंगे। हेंस उसको एक इलेक्शन बीच में रखना पड़ेगा। क्या प्री रिक्विजिट्स हैं Doctrine of Election के? Section 35 के तहत Doctrine of Election अप्लाई करने के लिए सर्टेन कंडीशंस फुलफिल होनी ज़रूरी है। पहली बात तो ये है कि ट्रांसफ़रर जो है वो ना ही ओनर होना चाहिए, ना ही वो ऑथराइज्ड होना चाहिए बाय द ओनर। दूसरी बात ये है जो ट्रांसफ़र होगा वो थर्ड पार्टी को होगा। तीसरी बात यह है ट्रांसफ़र एक कंसिडरेशन के लिए होना चाहिए। चौथी बात यह है कि कुछ बेनिफिट कन्फर होना चाहिए ओनर को। पांचवी बात यह है कि वो सेम ट्रांजैक्शन पे होना चाहिए। अगली बात यह है कि कुछ प्रोप्राइटी इंटरेस्ट होना चाहिए ओनर का property में। सेवेंथ बात यह है कि जो ट्रांसफरी है उसको इमूवेबल या मूवेबल property डायरेक्टली मिलनी चाहिए। वल्लमाई वर्सेस नगप्पा के केस में ये नोट किया गया था कि जो ट्रांसफरी है उसको इनडायरेक्ट बेनिफिट मिला तो इलेक्शन अप्लाई नहीं हुआ इस केस में। एटली जो ट्रांसफ़र है वो एब्सोल्युटली एक्सेप्टेड होना चाहिए एक एंटायरिटी में। नाइन्थली, अगर ओनर ने इलेक्ट किया टू डिसअप्रूव द ट्रांसफ़र तो जो बेनिफिट है वो भी ट्रांसफ़रर के पास वापस चला जाएगा।
Exceptions to the rule and presumption as to, uh, as to election. First है other benefits may not be relinquished. इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए श्याम है, उसका लाइफ इंटरेस्ट है property में और जो एब्सोल्यूट इंटरेस्ट है property का वो ज्ञान के पास है। अब श्याम के पास तो कोई अथॉरिटी है नहीं ट्रांसफ़र करने के लिए property कि वो थर्ड पर्सन को ट्रांसफ़र करे। तो अब व्यास ने, अब व्यास ने क्या कहा? व्यास ने कहा कि मैं ज्ञान को दस लाख रुपए दूंगा अगर तुमने property ट्रांसफ़र करी, और एडिशनली मैं दो लाख रुपए दूंगा ज्ञान के बेटे पारस को अगर ज्ञान ने इलेक्ट किया ट्रांसफ़र, अगर ज्ञान ने कहा कि मेरे को ट्रांसफ़र नहीं चाहिए, तो वो क्या करेगा, जो दस लाख रुपए उसे मिले वो तो उसे वापस कर देगा, लेकिन जो उसके बेटे को मिले हैं दो लाख रुपए वो एक अदर बेनिफिट के रूप में आ जाएंगे जो उसको देने की ज़रूरत वापस नहीं है। सेकेंड है Election में भी एक्सप्रेस और इम्प्लाइड। जो ट्रांसफ़र है वो ओनर की वो एक्सप्रेस भी हो सकती है या इम्प्लाइड भी हो सकती है उसके ओनर, खुद के कंडक्ट के द्वारा। थर्ड है doctrine doesn't apply where conduct is in favour of election और there is failure to inquire despite knowledge of election. अगर नॉलेज होने के बावजूद भी अगर कंडक्ट ऐसा दिखता है कि उसने अप्रूव कर दिया है तो फिर उसे अप्रूव्ड माना जाएगा। Enjoyment of benefit for two years. मान लीजिए कि दो साल तक, अ, जो ओनर है उसने, अ, इंजॉय किया बेनिफिट को या उससे ज़्यादा, तो ये माना जाएगा कि, अ, उसने ट्रांसफ़र को अप्रूव कर दिया। रिप्रोबेशन मेड इम्पॉसिबल। अगर ओनर ने एक्ट किया या फिर यूज़ किया बेनिफिट को इस तरीके से कि वो वापस नहीं कर पाएगा, तो फिर ये माना जाएगा कि ट्रांसफ़र, अ, कंफर्म हो गया। Intentional neglection to elect within the stipulated time और रीजनेबल टाइम। अगर even after one years from date of transfer owner ने शो नहीं किया एक्सेप्टेंस या रिफ्यूज़ल टू द ट्रांसफ़र, तो ट्रांसफ़रर, अ, एक साल के बाद ट्रांसफ़रर को इलेक्ट करना होगा। हाउएवर अगर ओनर ने फिर भी इलेक्ट नहीं किया रीजनेबल टाइम में, तो ये माना जाएगा कि उसने इले-, इलेक्ट किया है in favour of transferee. Election after disability ceases और on behalf of the owner. मान लीजिए ओनर कोई माइनर है या लूनेटिक है, तो दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो वो, अ, इलेक्ट करे जब उसकी डिसेबिलिटी कंक्लूड हो जाए, या तो, या तो वो मेजर हो जाए, या तो वो साउंड माइंड का हो जाए, या तो, अ, बाय कॉम्पिटेंट अथॉरिटी वो इलेक्शन हो जाए, जैसे कि गार्जियन। क्या राइट्स हैं डिसअपॉइंटेड ट्रांसफरर के? डिसअपॉइंटेड ट्रांसफरर, अ, जब होता है एक transferee when the owner elects to differ from the transfer. This renders the transferee helpless and disappointed. अब ओनर ने ही नहीं, अब ओनर ने ही, अ, ट्रांसफ़र को रिजेक्ट कर दिया तो फिर वो तो डिसअपॉइंट होना ही है। As a result the law of equity shields the rights of the transferee, thereby requires compensation to be made. Following cases में ट्रांसफरी, अ, एंटाइटल्ड होगा कंपेंसेशन के लिए। जब ट्रांसफ़र ग्रेटिट्यूअस हो, या जब ट्रांसफ़रर, अ, अम, की डेथ हो गई हो इलेक्शन से पहले, या जब ट्रांसफ़रर इनकेपेबल हो गया हो कुछ फ्रेश ट्रांसफ़र करने के, या ट्रांसफ़र हो in lieu of consideration. Election is choosing between two alternatives or conflicting rights. By giving these two rights so that one is higher than the other, you can choose one of them. You cannot, you cannot have both. The applicant can use both. The recipient must choose between two consistencies and alternate rights. Basically इसका मतलब ये होता है कि रेसिपिएंट को, को भी बर्डन बियर करना पड़ेगा। Being deprived from the equity principle which clearly states that a person cannot have benefit from both the sides. This doctrine has been successful and many pro-, uh, poverty, uh, conflicts can be resolved using it. Thank you so much everyone. Uh, this will be it for today's video. Uh, please, uh, let us know in the comment, uh, your, your views on the video and how we can improve further. Uh, thank you so much for, uh, uh, being here, and, uh, don't forget to subscribe, like and comment.